नमस्कार, Sheela ki Rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ masala paneer की रेसिपी। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी और रेसिपी ज़रा से भी पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। ऐसे अच्छी अच्छी रेसिपी मैं लेकर आती रहूँगी आप सबके लिए। तो चलिए इसको मैं कैसे बनाई हूँ, वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए मैंने सरसों का तेल ले लिया है और 250 ग्राम पनीर है। देखिए टुकड़ों में मैंने काट लिया है और इसे मैं फ्राई कर रही हूँ। तो फ्राई करके डालेंगे ना गाय, सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप चाहें तो कच्चे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कच्चे वाले में वो स्वाद नहीं आता है जितना ये फ्राई करके जब हम पनीर डालते हैं ना तो ज़्यादा ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये देखिए इस तरीके का फ्राई करके हम पनीर को रख लेंगे। बहुत ज़्यादा डार्क मत करिएगा, हल्का ही फ्राई करिएगा, तभी वो टेस्ट आएगा। और ये देखिए मैंने मसाले में प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट बना लिया है और साथ में टमाटर भी मैंने पीस लिया है और काजू डाल के अच्छे से पेस्ट बना लिए हैं। और ये देखिए तेज़पत्ता, जीरा और हरी इलायची का तड़का लगा रही हूँ। ये देखिए ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल मत करिएगा। ये देखिए क्योंकि बहुत कम तेल में मैं सब्जियाँ वगैरह बनाती हूँ। ये देखिए जो मसाला मैंने पीस के रखा था प्याज वगैरह का, उसको मैं डाल रही हूँ, ऐड कर रही हूँ। और इसे अच्छे से भुनाई करेंगे ताकि इसमें से ऑयल निकल आए, तभी आपकी जो पनीर की सब्ज़ी है टेस्टी बनेगी। तो ये देखिए मैं मसाले को भून रही हूँ। अब मैं इसमें मसाले ऐड कर रही हूँ। तो ये देखिए थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर है, गरम मसाला पाउडर है, धनिया पाउडर है, नमक है और थोड़ी सी हल्दी है और घर के पिसे हुए मसाले भी मैं ऐड कर रही हूँ इसमें। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है गाइस, इस तरीके से आप बना के ज़रूर देखिएगा और कमेंट करके बताइएगा कैसे बने हैं। ये देखिए मसाले को भी अच्छे से भुनना है। और ये देखिए थोड़ा सा मैं हल्दी डाल रही हूँ और नमक तो ज़रूर डालिएगा ताकि जो टमाटर वगैरह है अच्छे से गल जाए। ये देखिए और इसकी भुनाई खूब अच्छे से करनी है ताकि ऑयल सेपरेट हो जाए। ये देखिए इसमें मैं फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ, घर की बनी क्रीम है। ये देखिए फ्रेश ही लीजिएगा, बासी ना लीजिएगा। ये देखिए ताज़ी क्रीम ही है।
अब मैं फिर से अच्छे से मसाले को भूनूँगी जब तक कि इसका ऑयल ना निकले लगे। तो मेन मसाले का ही इसमें वो रहता है गाइस, मसाला को आपको अच्छे से भुनना है। ये देखिए जो पनीर मैं फ्राई करके रखी थी उसको मैं ऐड कर रही हूँ मसाले में। ये देखिए इस तरीके से आप ऐड कर लें। आप चाहें तो इसमें कच्चा पनीर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इस तरीके से फ्राई करके पनीर को डालेंगे ना गाइस, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और देखिए पनीर डालने के बाद भी मसाले के साथ आप थोड़ी देर ज़रूर भुनाई करिएगा। ये देखिए पनीर आपका टूटेगा नहीं क्योंकि पनीर जो है फ्राई किया हुआ है। ये देखिए मैंने मसाले के साथ पनीर को अच्छे से भून लिया है और बहुत ही टेस्टी और चटपटा बनता है गाइस। एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा कैसे बने हैं। इसमें मैं पानी थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ ताकि पनीर जो है हमारा अच्छे से पक जाए। ये देखिए अगर आपको जूसी पसंद है तो पानी की मात्रा आप बढ़ा सकते हैं। अब मैं इसे ढक के लगभग पंद्रह मिनट के लिए पकने दूंगी। ये देखिए हमारे पनीर बन के रेडी है। ये देखिए masala paneer, ये देखिए मसाले से एकदम कोटिंग है, आप खुद देख सकते हैं पनीर को। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी थी ये सब्जी, आप भी ज़रूर बनाइएगा। ये देखिए पनीर बनके तैयार है। मैं इस पर हरी धनिया पत्ती से गार्निश कर रही हूँ। और रोटी से खाइए, चाहे पराठे से खाइए, चाहे नान से खाइए, सभी चीज़ों से ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और देखिए कितने कम ऑयल में मैंने पनीर की सब्ज़ी बनाई है। ज़्यादा ऑयल तो हमारे सेहत के लिए सही नहीं होता है गाइस, तो कोशिश करिए कि जितना कम से कम ऑयल में बने। तो वीडियो ज़रा से भी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नए रेसिपी के साथ। Thanks.